नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये तो होना ही था, झारखंड सरकार के महत्वपूर्ण फैसले का डेली अपडेट लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूं। जिस तरीके से कोरोना संक्रमण के नए मामले निकलकर सामने आ रहे थे पिछले कुछ दिनों से, लगातार 600, 700, 800 और उसके बाद हज़ार पार जब संक्रमण किया, आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक जो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में की गई उसमें कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। फैसलों में वो आपको बताएंगे। फिलहाल हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से कोरोना संक्रमण के आगे न फैलने को रोकने के लिए सरकार ने <clears throat> नए सिरे से आदेश दिए हैं। अब ये जो दिशा निर्देश हैं वो किस तरीके से स्कूलों पर लागू होंगे और उन बच्चों का क्या होगा जो आने वाले दिनों में एग्जाम्स में शामिल होने जाएंगे। तमाम शिक्षण संस्थानों को लेकर हालांकि यह जो मुझे रोक लगाई गई है सरकार के तरफ से, मुख्यमंत्री के तरफ से एक पत्र जो है वो केंद्र को भी लिखा गया है और साथ में माकूल व्यवस्था के बारे में मुख्यमंत्री ने आदेश दिया है। राज्य में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए 8 से 30 अप्रैल तक सभी स्कूल, कॉलेज, जिम और पार्क बंद रहेंगे। ये ध्यान देने वाली बात है दोस्तों। 8 तारीख से 30 अप्रैल तक, 8 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक सभी स्कूल, कॉलेज, जिम और पार्क जो हैं वो बंद रहेंगे। सिर्फ 10वीं और 12वीं की ऑफलाइन कक्षाएं बोर्ड की परीक्षा को देखते हुए अभिभावकों की सहमति से ली जा सकेगी। परीक्षाओं पर रोक नहीं है। इसके अलावे जो दुकान है, बाजार है, रात 8 बजे के बाद नहीं खुलेंगे। सभी प्रकार के जुलूस, मेला, खेल कूद के आयोजन पर पाबंदी रहेगी। यानी कि एक तरीके से अनावश्यक जमावड़े पर भी रोक लगाने का सरकार का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। रात के 8 बजे के बाद दोस्तों बाजार, दुकान जो है वो नहीं खुलेंगे झारखंड के अंदर। और इस संबंध में आदेश जो है वो जारी कर दिया गया है। यह आदेश जो है 8 अप्रैल से लागू होगा, यानी कि आज 7 तारीख है तो 8 अप्रैल से यह आदेश लागू हो रहा है। आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक में बड़ा निर्णय जो दोस्तों लिया गया। और क्या-क्या निर्णय लिए गए हैं वो हम आपको बताते हैं, ताकि शादी भी आज इनके हैं और श्राद्ध है उनके लिए क्या नियम है। सबसे पहले तो सरकार के आदेश के अनुसार राज्य के अंदर अब अनावश्यक जमावड़े पर रोक लगेगी। बैंक्वेट हॉल शादी विवाह के अलावा किसी अन्य प्रयोजन के लिए उपयोग नहीं किए जा सकते हैं। रेस्टोरेंट बैठने पर 50% क्षमता के साथ ये खुले रहेंगे और धार्मिक और प्रार्थना स्थल पर 50% लोग 2 गज की दूरी का अनुपालन करके जो है वो वहाँ पर अपनी पूजा अर्चना कर सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ यह भी आदेश में कहा गया है कि आपदा प्रबंधन विभाग के तरफ से जो नियम कानून बनाए गए हैं, बिना मास्क के जो लोग मिलेंगे उनको उनको जो है जुर्माना भी भरना पड़ेगा। और <clears throat> मुख्यमंत्री ने ये जो व्यवस्थाएं बैठक में की उसके बारे में उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण जो है वो लगातार बढ़ रहा है, ऐसे समय में हमें धैर्य और संयम जो है वो बढ़ाने की ज़रूरत है। साथ में प्रशासन यह भी नज़र रख रहा है कि निर्देशों का किस तरीके से लोग पालन कर रहे हैं या फिर पालन नहीं कर रहे हैं। बैठक में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता साहब, आपदा प्रबंधन मंत्री भी हैं, सचिव मुख्य सचिव सुखदेव सिंह आदि उपस्थित रहे। और साथ में दोस्तों मुख्यमंत्री ने कोरोना संक्रमण के केसेस, हालांकि अगर हम बात करें तो दोबारा जो है लाख के पार पूरे देश में कोरोना संक्रमण के नए केसेस जो हैं वो निकल कर सामने आए। एक लाख पंद्रह हजार दो सौ उनचालीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। यह हाल फिलहाल के दिनों में अपने आप में एक नया रिकॉर्ड है। एक दिन में एक लाख से अधिक नए मामले जो है इससे पहले भी रविवार को आए थे और वहां पर एक लाख तीन हज़ार मामले देश भर में आए। अगर हम झारखंड की बात करें तो कुल बारह सौ चौंसठ नए मरीजों की पुष्टि हुई है। अकेले रांची जो है इस बार भी केंद्र बिंदु बना हुआ है। रांची की अगर बात करें तो यहाँ पर 510 से ज़्यादा संक्रमण के केसेस मिले और पूर्वी सिंहभूम में एक सौ इक्यानवे लोग पॉजिटिव मिले हैं। राज्य में चार लोगों की मौत भी हुई है। इसके अलावा रांची के इसमें रांची के दो मरीज और गढ़वा और गुमला से एक एक मरीज भी शामिल हैं। हालांकि राज्य में रिकवरी भी अच्छी खासी देखी जा रही है। दो सौ अंठानवे लोग कल स्वस्थ भी हुए हैं, तो ये अपने आप में बड़ा अपडेट है। और जिला स्कूल रांची से आठ नए मामले मिले हैं। सेंट एंथोनी से छः, सेंट जेवियर स्कूल से दो और डीएवी बरियातू से दो लोग संक्रमित पाए गए हैं। इसके अलावा दुमका के प्रशिक्षण केंद्र संस्थान से खेल खिलाड़ी भी पॉजिटिव जो है वो मिले हैं। तो पाबंदियां जो हैं वो लगाई जा रही है और इन पाबंदियों से क्या होगा। अभी दोस्तों जो पाबंदियां हैं जिस तरीके की हैं, आपको क्या करना है इसमें सरकार ने तो अपनी बातें कही है। आ, शादी ब्याह को छोड़कर हॉल या खुले स्थान में किसी प्रकार के मंडली जुटाने पर प्रतिबंध रहेगा। शादी में अधिकतम 200 लोग और अंतिम संस्कार में कार्यक्रमों में 50 लोग ही शामिल हो सकेंगे। धार्मिक सहित सभी तरह के जुलूस पर प्रतिबंध रहेगा, या, यानी कि रामनवमी और सरहुल पर जुलूस जो है वो नहीं निकलेगा। सार्वजनिक स्थानों पर अनावश्यक एक साथ पांच लोगों को एकत्रित होने पर भी पाबंदी लगाई गई है। रेस्तरां को पचास फीसदी क्षमता के साथ खोलने को कहा गया है। साथ में प्रार्थना स्थल की क्षमता के पचास फीसदी लोग ही सोशल डिस्टेंसिंग के साथ मौजूद रहेंगे।
जिम पार्क बंद रहेंगे, मेला खेलकूद के आयोजनों पर भी प्रतिबंध रहेगा, सभी जगह मास्क जो है वो अनिवार्य रहेगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण फैसले हैं जो हेमंत सरकार ने लिया है। और हालांकि इसी के साथ ही अभी सरकार की तरफ से कहा गया है कि जो ये छूट वापस ली गई है, इससे आने वाले दिनों में परीक्षाओं पर कोई विशेष असर जो है वो नहीं पड़ेगा। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे बाबूलाल मरांडी के दल बदल मामले की सुनवाई जो है हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने इस मामले में स्पीकर के नोटिस को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। अब अगली सुनवाई जो है इस पर 4 मई को होगी। तो लगातार जो है कोरोना संक्रमण नए रूप में बढ़ रहा है और संक्रमण बढ़ने के साथ साथ सरकार ने अपनी तैयारियां भी तेज कर दी है। एक और जहां टीकाकरण अभियान में मजबूती लाने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर लगातार राजधानी में जिस तरीके से स्कूलों में संक्रमण के केसेस मिले हैं, मंगलवार को जिला स्कूल में 8 विद्यार्थी कोरोना संक्रमित पाए गए। इसके अलावा संत एंथोनी में 6 विद्यार्थी शिक्षक पॉजिटिव पाए गए। सेंट जेवियर स्कूल डोरंडा के एक शिक्षक, एक छात्र और डीएवी बरियातू के 2 शिक्षक, यानी कि स्कूलों से कोरोना संक्रमण का मिलना लगातार जारी है। और इसके बाद सरकार ने जो है 8 तारीख से लेकर तमाम जो है स्कूलों पर पाबंदी, स्कूल कॉलेजों पर पाबंदी जो है वो लगा दी है। और यह एक बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे अस्पतालों में 5000 अतिरिक्त बेड लगाने की व्यवस्था जो है वो सरकार ने करने को कहा है। कोरोना को लेकर जिलों में पुलिस को बड़ा अभियान चलाने की बात सरकार ने कही है। मास्क को लेकर जो है पुलिसकर्मी रोजाना अभियान चलाएंगे और इस अभियान के सहारे जागरूक भी लोगों को करने का प्रयास किया जाएगा ताकि बिना मास्क के जो लोग पकड़े जाते हैं उनसे जुर्माना भी वसूला जा सके। रांची में कोविड संक्रमितों के लिए बाईस सौ इक्यासी बेड तैयार हो गए हैं और 9 तारीख 9 अप्रैल से पहले झारखंड को 10 लाख डोज उपलब्ध जो है वो करा दिया जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं कल परिवार कल्याण मंत्रालय ने झारखंड सरकार को यह जानकारी दी है। चलिए दोस्तों, 20 अप्रैल और 23 अप्रैल को सिकंदराबाद दरभंगा सिकंदराबाद स्पेशल ट्रेन रद्द रहेगी। यह एक नया अपडेट है। और दूसरी साइड लगातार झारखंड में अगर हम बात करें यहाँ पर कि जिस तरीके से खेल कूद और जिम को बंद किया गया है तो फिर जो है कहीं ना कहीं आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है और कोशिश कीजिए कि घर में ही ज़्यादातर रहें अभी फ़िलहाल, चूँकि संक्रमण के केसेस में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। आर्थिक गतिविधियों पर पाबंदियां जो है वो सिर्फ बाजार और दुकान को 8 बजे रात के बाद नहीं खोलने की बात की गई है, पूरी तरीके से नहीं लगाई गई है। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।